तो हाय फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब। मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह और आप देख रहे हैं आपका पसंदीदा चैनल my mechanical support. दोस्तों आज मैं आपको सिखाने वाला हूं एक छोटे से वीडियो के माध्यम से कि आप अपने Apache R T R one sixty का जो digital metre है उसमें जो Trip metre दिए गए हैं उसको किस तरह से जीरो पे रीसेट कर सकते हैं। Trip metre हमारे बाइक में रहते हैं जिससे हम लोग अपने ट्रिप मेजर कर सकते हैं, मतलब कि अगर दूरी नापना हो, आपके ऑफिस से आपके घर की दूरी कितनी है, या फिर किसी ग्राउंड से आपके घर की दूरी कितनी है, या फिर आप जो है वो एक दिन में कितना बाइक आपका चलता है, या फिर किसी को बाइक देनी है तो Trip metre आप जीरो करके दे दो, वो वापस लाएगा तो आप Trip metre चेक कीजिएगा तो आपको पता चल जाएगा कि उसने आपकी बाइक को कितना दूर तक घुमाया है। तो उसके लिए चलिए प्रोसेस में बता देता हूँ आपको। जो है वो यहाँ पे ऑडियो लिखा हुआ है, ये ऑडोमीटर अभी दिखा रहा है, ये Trip metre हमें नहीं दिखा रहा है। आपको क्या करना है कि आपको थोड़े से राइट में देखेंगे तो मोड और सेट दो बटन दिए गए हैं, ठीक है। तो आपको इस बाइक में मैं आपको पहले से बता दूं कि दो Trip metre है, ठीक है, trip A और ट्रिप बी। तो मोड को प्रेस करना आपको, एक बार मोड को प्रेस करते तो ये देखिए trip A आ गया हमारा, ये Trip metre ए है, ठीक है। दोनों Trip metre अलग-अलग काम करते हैं, आप किसी को भी जीरो कर सकते हो और कहीं से भी अपने दूरी जो है वो नाप सकते हो। इसको जीरो करने के लिए आपको ये सेट वाला बटन है, इसको आपको थोड़ी देर के लिए प्रेस करके रखना है, ये ऑटोमेटिक जो है वो जीरो हो जाएगा। मैं आपको करके दिखाता हूँ। ये हमने प्रेस किया है और ये देखिए trip A जो है वो जीरो किलोमीटर हो गया है। अब कोई भी आपके बाइक को जितनी दूर ले जाएगा ये Trip metre उतना किलोमीटर का दूरी आपको दिखाएगा और आपको पता चलेगा कि आपकी बाइक जो है वो कितनी दूर चली है। इससे आप माइलेज भी नाप सकते हैं, साथ ही साथ किसी को बाइक दिए उसको भी जो है वो जानकारी ले सकते हैं। उम्मीद है दोस्तों आपको जानकारी इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। फिर मिलते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जय हिंद, जय जवान, जय मैकेनिकल। धन्यवाद दोस्तों।